हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education & News. मेरे साथियों, आपका स्वागत है इस प्लेटफॉर्म पर। और आज हम बात कर रहे हैं पैरामेडिकल फार्मेसी और बीपीटी की कट ऑफ के बारे में, काउंसलिंग के बारे में। आप सभी बड़ी बेसब्री से इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि इन एग्जाम में कितने बच्चे अपीयर हुए, कितनी सीट है, फीस स्ट्रक्चर क्या है, इन सभी मुद्दों पर बात करने के लिए मैं आपसे जुड़ा हूं। सुनिए मेरे साथियों, सबसे पहले अपन पैरामेडिकल की बात करेंगे। पैरामेडिकल का जो एग्जाम हुआ है इसमें 6119 बच्चों ने परीक्षा दी है। 6119 बच्चों ने परीक्षा दी है, ठीक है मेरे दोस्तों। इन 6119 बच्चों में से 4000 स्टूडेंट के नंबर 30 से कम है। इस, ये कोई छोटी बात नहीं है। RUHS ने पेपर को किस लेवल का बनाया है कोविड काल में, ठीक है। बहुत से टैलेंटेड और मल्टी टैलेंटेड स्टूडेंट पीछे रहे हैं। और मेरे सामने ऐसे भी कुछ क्वेश्चन आए हैं, बच्चे कह रहे थे सर मेरे नंबर तो 60 आने चाहिए थे, लेकिन रिजल्ट आया तो नंबर 30 ही हो रहे हैं। तो कुछ ऐसा इश्यू भी सुनने को आया। अगर ये घटना और किसी के साथ हुई है तो नीचे कमेंट जरूर करना। जिसने की से मिलान किया और देखा तब तो उसे 50-60 नंबर लग रहे हैं और अब रिजल्ट में 30 नंबर ही दिख रहे हैं। ऐसा कुछ इश्यू हो तो जरूर बताना। अब मुद्दे पे आते हैं। तो देखिएगा 6119 बच्चों ने एग्जाम दिया और बहुत कम बच्चे हैं जिनके 50 से ऊपर नंबर आए हैं। 50 से ज्यादा नंबर वाले बच्चे 250 के आसपास है, इससे ज्यादा नहीं है, ठीक है। इसका मतलब मेरिट भी मेरे दोस्तों 50 के इर्द गिर्द रहेगी, जनरल की थोड़ी हल्की फुल्की ज्यादा रह सकती है, ठीक है। इधर आते हैं फार्मेसी में। फार्मेसी में स्टूडेंट है मेरे दोस्तों 4400, इन बच्चों ने एग्जाम दिया। और बीपीटी में लगभग 750 बच्चे अपीयर हुए, ठीक है। तो ये तो पहले आप ट्रेंड देख लो, इधर 6000 है, इधर 4000 है और इस तरफ 750 है, ठीक है। अब सुनो, अब मेरे दोस्तों फार्मेसी के अंदर कोई गवर्नमेंट कॉलेज है कि नहीं है? सबसे पहला क्वेश्चन यही बच्चे पूछते हैं। तो मैं बताना चाहता हूं, फार्मेसी में दो तरह की फार्मेसी है। ये जो पूरा रिजल्ट आया है ये बी और डी दोनों ही फार्मेसी का साथ में आया है, अलग-अलग नहीं है। अब आपको निर्णय करना है कि आपको बी फार्मा करना है कि डी करना है। तो ये जो जितने भी बच्चे हैं इनमें से आधे बी फार्मा करेंगे और आधे डी फार्मा करेंगे। क्लियर बात है? तो अब एक बड़ी बात बता दूं आपको, सुनो, फार्मेसी की टोटल तिरानवे कॉलेज है आज की डेट में, बी और डी दोनों की तिरानवे है। अब इन तिरानवे कॉलेज में से कुछ ऐसी कॉलेज है जिनमें बी फार्मा नहीं है, तो करीब करीब पचास के आसपास बी फार्मा की कॉलेज है, तो कुछ ऐसी है जिनमें डी भी नहीं है, है ना, तो साठ के आसपास आपके डी फार्मा की भी कॉलेज है। टोटल दोनों को मिलाते हैं तो जो यूनिवर्सिटी की लिस्ट है उसमें तिरानवे कॉलेज है। ठीक है, और बात सुनो मेरे दोस्तों, गवर्नमेंट कॉलेज केवल एक ही है और ये जो गवर्नमेंट कॉलेज है ये है एसएमएस। एसएमएस कॉलेज में फार्मेसी तो करवाते हैं, लेकिन कौन सी वाली फार्मेसी? D pharma. पूरे राजस्थान के अंदर डी फार्मेसी का एक ही गवर्नमेंट कॉलेज है और वो है एसएमएस कॉलेज जयपुर। और इस एसएमएस की जो कट ऑफ रहेगी या इस एसएमएस में जिन बच्चों का एडमिशन होगा वो आप मान के चलें सत्तर नंबर के आसपास, पैंसठ नंबर के आसपास वाले बच्चों का होगा, तो इसलिए इसकी अपन बात नहीं करना चाहते। और एसएमएस कॉलेज की जो फीस है डी फार्मा की वो है पंद्रह हजार रुपए। कितनी है? पंद्रह हजार रुपए, और तीन हजार कौशल मनी है तो अठारह हजार रुपए। ठीक है, बाकी पीछे बचे हुए जितने भी कॉलेज हैं उनकी बात करते हैं तो पीछे बचे हुए जो कॉलेज हैं उनमें लगभग पांच हजार के आसपास सीटें हैं मेरे दोस्तों। ठीक है, मैं एक बात बताना चाहता हूं, जितने भी बच्चों ने फॉर्म भरा है डी फार्मा और बी फार्मा के लिए, हर एक स्टूडेंट को फार्मेसी की कॉलेज मिलेगी। बड़ी बात कह रहा हूं आपको, राजस्थान में बहुत है फार्मेसी की कॉलेज दोस्तों, लेकिन प्राइवेट है, गवर्नमेंट तो कॉलेज ही नहीं है। तो अब आपको तो प्राइवेट कॉलेज के लिए आवेदन करना है, प्राइवेट कॉलेज के लिए फार्मेसी काउंसलिंग करनी है, तो प्राइवेट कॉलेज की फीस कितनी भरनी पड़ेगी? तो डी फार्मा की फीस है साठ हजार रुपए सालाना। डी फार्मा दो साल का कोर्स है तो टोटल आपकी एक लाख और बीस हजार कोर्स लगे, फीस लगेगी। और जो बी फार्मा है मेरे दोस्तों, बैचलर फार्मेसी, इसकी फीस है तिरानवे हजार रुपए एक साल के, तिरानवे हजार फीस है और साढ़े सात हजार कौशल मनी है। कुल मिलाकर के आपको फर्स्ट ईयर में एक लाख रुपए देने हैं। ठीक बात, इसके अलावा कोई डोनेशन नहीं लगेगा। और जितने भी बच्चे हैं, यदि किसी के तीस नंबर भी आए हैं तो भी उसका डी फार्मेसी के कॉलेज में नंबर आ सकता है। विशेषकर मैं प्राइवेट कॉलेज की बात कर रहा हूं, एसटी के जो बच्चे हैं उनकी यही कट ऑफ रहेगी डी फार्मा प्राइवेट कॉलेज। ठीक, अब आते हैं एससी की बात करते हैं। एससी की कट ऑफ रहेगी 35, 35 नंबर। अगर आप लेके आ गए आपको डी फार्मा की कॉलेज मिल जाएगी। यहां तक आप अगर बी फार्मा की लेना चाहेंगे तो भी मिल जाएगी। अब आते हैं ओबीसी की बात करते हैं। ओबीसी की मेरे दोस्तों कट ऑफ रहेगी 40, 40 नंबर जिसके आ गए उसे प्राइवेट कॉलेज आराम से मिलेगा। ठीक है, अब बात करते हैं ईडब्ल्यूएस की। ईडब्ल्यूएस की भी यही कट ऑफ रहेगी मेरे दोस्तों, 41 या 42 इसके आसपास रहेगी। अब अगर अपन बात करें जनरल की, तो जनरल की जो कट ऑफ है वो 45 रहेगी मेरे दोस्तों, जिसके 45 नंबर आए हुए हैं। मैं तो कहता हूं जनरल में जिसके 40 भी आए हुए हैं ना, उसको भी कॉलेज मिल जाएगा, प्राइवेट डी फार्मेसी या बी फार्मेसी कॉलेज मिल जाएगा। क्लियर? और जो हैंडीकैप्ड बच्चे जितने भी हैं, दिव्यांग स्टूडेंट है और भी उस दिव्यांग की श्रेणी में आते हैं, उन सभी को कॉलेज मिल जाएगा, सभी को, चाहे उसके 10 नंबर आए हैं, 20 आए हैं, 5 आए हैं, कितने भी आए। ठीक है, तो अब बहुत से बच्चे कहेंगे सर बी फार्मेसी की 93,000 फीस तो बहुत ज्यादा है, हम कैसे भर पाएंगे? या कह रहे हैं सर डी फार्मा की 60,000 रुपए प्राइवेट फीस बहुत तो ज्यादा है, ये तो हम तो फ्री करना चाहते हैं। तो एक रास्ता है, इनमें से जो एससी और एसटी के स्टूडेंट है ना, उनको पूरी की पूरी फीस छात्रवृत्ति के रूप में, स्कॉलरशिप के रूप में रिफंड हो जाएगी, उनका कोई खर्चा नहीं लगेगा। क्लियर? और ओबीसी के अंदर और जनरल के अंदर कोई अगर कैंडिडेट बीपीएल है तो भी उसे पूरी फीस रिफंड हो जाती है। हां, अगर कोई बीपीएल नहीं है तो फिर ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और जनरल उनकी फिर फीस पूरी लगेगी, उन्हें छात्रवृत्ति नहीं मिलेगी। ठीक, अब सुनो, तो अब इधर आते हैं पैरामेडिकल। अब मेरे दोस्तों पैरामेडिकल की तो गवर्नमेंट कॉलेज ही है, ज्यादातर 7 गवर्नमेंट कॉलेज है आपकी, ठीक है ना, प्राइवेट कॉलेज तो 2 ही है। तो गवर्नमेंट सीटें कितनी हैं? तो मेरे दोस्तों ये सीटें हैं, देख लो आप, 110 सीट है बीआरटी की, 70 सीटें हैं बीएमएलटी की और 60 सीटें हैं बी ऑप्स की। सबसे ज्यादा सीटें बीआरटी की है 110, ठीक है। तो अब फीस इसकी लगभग मेरे दोस्तों अगर मैं फीस की बात करूं तो एससी, एसटी और सभी गर्ल्स पैरामेडिकल की फीस बता रहा हूं। एससी, एसटी के स्टूडेंट।
एससी एसटी के लड़के और लड़कियां सभी, और जितनी भी गर्ल्स है, चाहे वो जनरल की है ओबीसी की है, उनकी फीस तो रहेगी दस हजार पांच सौ रुपए। और ओबीसी और जनरल कैटेगरी के जितने भी लड़के हैं या ईडब्ल्यूएस, उनकी फीस रहेगी इक्कीस हजार पांच सौ रुपए। ठीक है, फीस में अभी तो कोई संशोधन हुआ नहीं है, अगर छोटा मोटा कोई संशोधन होगा तो भी अपने को पता चल जाएगा। ठीक है, अब आगे क्या होगा, ठीक है ना, अब आगे की प्रक्रिया क्या है सर? रिजल्ट तो आ गया, मेरिट तो मेरिट लिस्ट आई नहीं, तो मेरिट लिस्ट कैसे आएगी, मुझे कैसे पता चलेगा कि सर मुझे कौन सा कॉलेज मिला है? तो मेरी बात को समझना, फिर मैं पैरामेडिकल कट ऑफ की बात करूंगा। मेरी बात को समझना, अभी आपका रिजल्ट आया है, अब एक दो दिन के बाद आपको कॉलेज की चॉइस भरनी है। क्या करना है? कॉलेज की चॉइस आपसे भरवाएंगे। आप वेबसाइट पर जाओगे और कॉलेज का नाम डालोगे कि आपको किस कॉलेज में एडमिशन लेना है। जैसे मान लो आपको अगर बीआरटी करनी है तो आपने एक नंबर पर जैसे एसएमएस कॉलेज भर दिया, दो नंबर पर वरीयता देकर RUHS भर लिया, तीन नंबर पर एसएन मेडिकल कॉलेज जोधपुर भर दिया। तो इस तरह से आपको कॉलेज की चॉइस डाल दी। क्लियर है? कॉलेज की चॉइस भरोगे। इसके अलावा एक दस हजार रुपए का चालान कटवाना है आपको डीडी काउंसलिंग के लिए। ठीक बात। और मेरे दोस्तों ये सारी चीजें वेबसाइट पर ऑनलाइन अपलोड कर देनी है। जैसे ही आप कॉलेज की चॉइस भर दोगे, आप डीडी कटवा करके उसके चालान नंबर ऑनलाइन अपलोड करवा दोगे ई मित्र पर जाकर, तो उसके दो तीन दिन बाद मेरे दोस्तों आपकी मेरिट लिस्ट और कॉलेज का ऑप्शन आपके लिए खुलेगा, मतलब रिजल्ट आएगा दोबारा, और उस रिजल्ट में यह बताया जाएगा कि आपको वो कॉलेज मिला है कि नहीं मिला है। ठीक है ना। कट ऑफ जारी होनी शुरू होगी। जैसे मान लो आपने पूरा ऑप्शन भर दिया, फिर एसएमएस की कट ऑफ आ गई। जैसे एसएमएस की कट ऑफ आ गई, मान लीजिए कि पचपन नंबर आ गई या साठ नंबर आई, तो अगर आप साठ से ऊपर है और आपने कॉलेज चॉइस भरा है तो आपको एसएमएस कॉलेज मिलेगा। आप कॉलेज में जाएंगे, एसएमएस कॉलेज की कोई फीस नहीं है, इसलिए ये दस हजार रुपए डीडी वाले भी आपको वहां जाने पर वापस मिल जाएंगे। ठीक है।
अगर आपको कोई दूसरा कॉलेज मिल गया, जैसे RUHS कॉलेज मिला, एसएन मेडिकल कॉलेज मिला, और अगर आप ओबीसी से हैं, आप जनरल से लड़के हैं, तब आपको ये दस हजार की डीडी के अलावा साढ़े ग्यारह हजार रुपए और जमा कराने पड़ेंगे उस कॉलेज में जाकर। ठीक है, तो अब कॉलेज में कब जाना पड़ेगा? जब आप कॉलेज की चॉइस भरोगे, चॉइस भरने के बाद दोबारा जब कट ऑफ आएगी और आपको जब कॉलेज मिल जाएगा तो आपको यूनिवर्सिटी कहेगी कि आप अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर के उस कॉलेज में जाइए, रिपोर्टिंग करवाइए। तब आपको उस कॉलेज में अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जमा कराने हैं। दसवीं की मार्कशीट की फोटोकॉपी, बारहवीं की मार्कशीट की फोटोकॉपी, आपकी टीसी, आपका माइग्रेशन, आपकी सीसी, आपका जाति प्रमाण पत्र। ठीक है, जाति प्रमाण पत्र शायद कल परसों में अपलोड करवा सकते हैं, आप तैयार रखना। ठीक है, ये सारे डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने हैं। और तो और आपको अपना फॉर्म भी लेके जाना है साथ में, एडमिट कार्ड भी साथ में लेके जाना है। ये सारी चीजें आप संभाल करके रख लो। ठीक है, तो ये चीजें हैं, ये पूरा प्रोसीजर है, चाहे फार्मेसी हो, चाहे पैरामेडिकल हो, चाहे बीपीटी हो, चाहे पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग हो, इन सभी में अब दो दिन बाद आपको कॉलेज की चॉइस भरवाएंगे। ठीक, और आपको चालान बनवाना है। ये बात आप समझ गए होंगे। अब सभी बच्चों की डिमांड है कि सर पैरामेडिकल की कट ऑफ रहेगी क्या? अब देखो बच्चों, मैं नंबर देख करके मैं भी जो है काफी निराश हूं, क्योंकि नंबरों का गैप बहुत ज्यादा है। दो सौ बच्चे हैं जिनके पचास पचपन से पचपन से ऊपर नंबर है, बाकी जितने भी बच्चे हैं वो चालीस से नीचे अधिकांश। तो इसलिए अगर अपन बात करें पैरामेडिकल के कट ऑफ की, तो सीटें ये इतनी हैं। इसलिए मेरे दोस्तों कट ऑफ अब मैं बताऊंगा तो आप बहुत से बच्चे निराश हो जाएंगे। मैं किसी को उदास नहीं करना चाहता, मुझे पता है बहुत से बच्चे बीएससी नर्सिंग की तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, तो अब देखो अपन एक दो दिन इंतजार करते हैं, फिर भी मैं ये कहूंगा कि जो जनरल का कैंडिडेट है अगर उसके साठ परसेंटेज नंबर है, ठीक है ना, जनरल का है और साठ नंबर है, तो फिर वो डरे नहीं। अगर कोई ओबीसी का कैंडिडेट है और उसके पचपन नंबर आ रहे हैं, पचास भी आ रहे हैं तो भी ठीक है। अगर वो एससी का कैंडिडेट है, ठीक है, और उसके अगर पचास आ रहे हैं तो ठीक है। एसटी का कैंडिडेट है उसके पैंतालीस नंबर भी आ रहे हैं तो भी ठीक है। और ईडब्ल्यूएस और एमबीसी के जो कैंडिडेट हैं, ठीक है, उनके भी मेरे दोस्तों अगर पचपन या पचास के बीच में हैं तो भी वो कैंडिडेट मुझे सेफ लग रहे हैं।
बाकी तो अब देखो कट ऑफ आने दो, बाकी तो अपन पहले जो भविष्य वक्ता तो है नहीं, लेकिन यह जरूर है कि मैं आपको एक रास्ता दिखा रहा हूं कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, क्या प्रक्रिया करनी है, कितनी फीस है, ठीक है ना, कौन से कौन सी चीजें कॉलेज पे लेके जानी है, कॉलेज में कब जाना है, ये पूरा प्रोसीजर मैंने आपको बता दिया। क्लियर बात? आपके कोई भी डाउट है आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मेरे को मैसेज डालना, मैं जवाब देने का प्रयास करूंगा। इसके अलावा मैं हर एक अपडेट, पल पल की जानकारी, काउंसलिंग का हर एक अपडेट, कट ऑफ की अपडेट, मेरिट लिस्ट, फीस में बदलाव, हर एक बात मैं अपने Telegram channel Vijay education and news पर डालता रहता हूं। इसके अलावा अपनी जो वेबसाइट है Vijay education news dot com, इसके ऊपर भी मैं सबसे पहले इन जितनी भी अपने यूनिवर्सिटी की जानकारी है वो वहां डालता रहता हूं। तो मेरे दोस्तों, आप हमारे टेलीग्राम का लिंक नीचे दिया गया है, उसके ऊपर क्लिक करके टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहां आपको सबसे पहले जानकारी मिलती है। ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ी जानकारी है आपके लिए। आप अगर इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना, कुछ भी दिक्कत हो आप मेरे को जरूर बताना, ठीक है, या हमारे मेरे दोस्तों टीम को आप सूचित करना मैसेज करके, जरूर मदद की जाएगी आपकी, क्योंकि ये विजय पूनिया आप नर्सिंग, पैरामेडिकल और फार्मेसी, फिजियोथेरेपी के बच्चों की आवाज बन करके खड़ा है। आपको कोई परेशानी हो रही है तो वो मेरी परेशानी समझ करके मैं उसका निपटारा करूंगा, सॉल्यूशन करवाऊंगा। ठीक है, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।